इस लोग सभा चुनाव में भारत का सम्मिधान बड़ा चुनावी मुद्दा है। विपक्ष कह रहा है कि अगर नरेंद्र मोधी तीसरी बार प्रधान मंत्री बने तो बिजेपी सम्मिधान बदल देगी। बिजेपी इन दावों को सिरे से खारिच कर रही है। बिजेपी का दावा है कि कॉंग्रेस और इंडिया ब्लॉग की पार्टियां सम्मिधान बदलना चाहती है। दुनिया भर में भारत के सम्मिधान की बड़ी साख है। इसमें विधाईका, कारपालिका और न्याईपालिका की शक्तियों का जिक्र है। साथ ही केंद्र और राजी की शक्तियों और संबंदों से जुड़े जरूरी दिशा निर्देश भी है। सम्मिधान में भारती नागरिकों के मौलिक अधिकार भी शामिल है। सम्मिधान में उसमें बदलाव का भी प्रापधान है। लेकिन लीगल एक्सपर्ट का मानना है कि इसमें बदलाव करना आसान नहीं है। अनुछे 368 में इस बात का जिक्र है कि सम्मिधान में बदलाव किस तरह किया जा सकता है। और वोटिंग के लिए मौझूद कुल सदस्यों का दो तिहाई बहुमत चाहिए। तीसरे संशोधन के लिए ना केवल विशेश बहुमत चाहिए बलकि देश के कम से कम आधे राज्यों के समर्थन की भी जरूरत होती है। मौझूदा राष्टपती को पत से हटाने और नए राज बनाने के लिए सम्विधान में तीसरे तरह के संशोधन किये जाते हैं। Supreme Court in 1973 had said that you cannot change the basic structure of the Constitution. So even if you get 545 MPs in Lok Sabha and 250 MPs in Rajya Sabha, through a constitutional amendment you won't be able to change the basic structure of the Constitution. Now this judgment is coming after Golakhnat, where Supreme Court has said in 1967 that Parliament cannot amend the Constitution. To amend the Constitution, it has to create the Constituent Assembly. And the argument of Supreme Court in that case was, since Parliament is the creation of the Constitution, it cannot destroy the Creator. A happy wedding of two extremes that you can amend any provision of the Constitution at will and that you cannot amend the Constitution at all was reached in 1973 when a 13th judge bench of the Supreme Court said that Parliament can amend any provision of the Constitution, but it cannot destroy the basic structure of the Constitution. सम्विधान के मूल दाचे में लोक्तन्त, संगवाद, शक्तियों का बटवारा, न्याइक समिक्षा और सेक्यूलेरिजम शामिल है. एक्सपर्ट के मुताबिक, संसत सम्विधान के इन मूल सिद्धान्तों में कोई बदलाव नहीं कर सकती है. सम्विधान के जानकारों के मताबिक, भारती सम्विधान में संशोधन किया जा सकता है, लेकिन इसके मूल दाचे को सुरक्षित रखा गया है. नहीं पालिका सम्विधान में किये गए संशोधनों की समिक्षा करने का अधिकार रखती है. इस तरह सम्विधान के मूल सिद्धान्तों का पालन तै किया गया है. झालिका कि अधिका जास्विधान में किया जाचे रखती है.